कि यह अब जैसे कि हमारी नीट इंग्जम अप्रोच हो रही है पच्छों के रिकफिस आये थी कि सर केमिस्ट्री ने एवरीडे लाइफ का एक बन चॉट वीडियो बना दीजी तो बटा यह मेरा कुछ वन चॉट वीडियो ऐसा देड़ घंटे का दो घंटे का नहीं है बहु इस वीडियो को देखोगे तो आपका रिवीजन हो जाएगा और जो बच्चे को यहां पर इसके कुछ भी बढ़ाए नहीं होगी जीरो परसंट कुछ भी इमानॉलिजी नहीं है यह वीडियो देख लीजे विड़ा हंड्रेट परसंट आपको एक सवाल तो आएगा आएग इसमें से मैंने कुछ ऐसा पारग्राफिस बनाया नहीं है मैंने चोटे-चोटे चीजे को पार्ट में डिवाइड किया है और मैं चाहता हूं कि यह चीजे है ना आपको एक या दो बार तीन बार रिवीजन करते जाओ देखते जाओ तो दिमाख में बढ़े जाएगा अब यह तो वहां पर टार्गेट ड्रग्स आ गया आ गया इस सब बहुत कुछ आते कंपूशन बढ़ा देता है करना कुछ भी निपटा मैंने कुछ चीज़ों को चार पार्ट में डिवाट किया है पहला एंटिवाटिक क्या है अनालजीसी क्या है एंटिवाटिक क्या है इसके बाद में फ्रांस्कुलाइजर क्या होते है फिर स्वीटनिंग एजंस क्या होते है यह थोड़ा अलग अलग पार्ट में डिवैट कि है वह आपको इसली समझ में भी आजाएंगी कि वह दिगे तो पहला पार्ट में बदाना चोगा यहां से अब और दी आंटिवाट सबसे अच्छा जो हमारे स्क्रेप्टो माइसीन दिया है और क्लोरो माइसीन दिया है कि पहला आएगा बड़ा स्ट्रेप्टो माइसीन हो सकती मेरी स्पेलिंग गलत हो बाफ कर देना क्लोरो माइसी 10 कर रहता है बड़ा का क्लोरो माइस है सीटिन है कि यह जो यह टॉनों इंटिवाटि अब आएंटिवाटि में सबसे अच्छा इंटिवाटि ऑड़ने का अगर आपका पढ़के हो गया ये वीडियो देख लो रिविजन हो जाएगा अगर आपको उसके बारे में कुछ भी नहीं मालूं ये वीडियो देख लो आजाएगा पढ़ने वाले बज्चों को भी चार्मा और जो नहीं पड़े उनको भी चार्मा पैनिसलिंग जी किसमें आ गया बड़ा नारो स्पेक्ट्रम और एक आ था क्लोराम पेनिकॉल क्लोराम पेनिकॉल राइट यह भी तो एंटिवर्टी गया है लेकिन यह कुंसी है ब्रॉड स्पेक्ट्रम में अच्छी बात है सर एक आ गया नैरो वाला और एक आ गया ब्राड वाला बड़ा यह पैनिसलिंग जी है ना अगर आपको पूछा जाए इसके अंदर इकोंसे मतलब फंक्शन ग्रूप प्रेसेंट होता है तो आपने बोला पैनिसलिंग का अगर आप एंस इसलिंग का सच्चर हमने एंसे अडी में दिया हासर कैसा है नहीं मालो पर कुल सा फंक्शनल ग्रूप है वोला इट इट इडाज सी ओ ओ एच ग्रूप तो भाई जो इस कंपॉंड में सी ओ वेच ग्रूप होगा वो किसका टेस्ट देगा डाट विल गिव जाए तो सोडिय मतलब प्रेजंस और फॉंक्शनल ग्रूप कैन बी डिटर्माइन बाइद टेस्ट कॉल आज ए एने टू सी ओ ट्री टेस्ट ऐसा एंसी अर्ट में तो नहीं दिया बस सुदिर सर ने बताया याद रख लो कुछ नहीं होता यह पैनिसलीन की बारें बाद किये सर यह पैनिसल प्रेजिन को फुड़ा सा और ली जाएंगे और बताएंगे इसके लिए कि सिंथर्टिक कि सिंथर्टिक कि मॉडिफिकेशन कि आफ पैनिसलीन कि इस आफ टू टैप्स अब फिलाल में बहुत से हैं एंस याटी दो लिखता मैं भी दो लिखता हूं पहला वाला आता है पहला वाला हता है आहान उपफि सी लीन पसी लीन थैं च्स-प्र बिलिए पूछता एक्जामनर भी नहीं पूछता है अमांग फॉलाइंग नैरो स्पिक्ट्रम पकड़ लो अमांग फॉलाइंग ब्रॉट्ट्रम पकड़ लो आगया सारी चीज आगी बिटा वेरी गुड अब आपको यह जो यह जो बात कर रहें एंटिवॉटिक के दो तरह के हैं ब पहला वाला आए गया जो बैक्टिर्य को किल करता है उसको को पूलते हैं बैक्टिरी साइडल जो बैक्टिर्य को मार देगा तो बैक्टिरी साइडल एंटिवॉटिक और दूसरा जो बैक्टिर्य को बढ़ने से रोकता है को ऐसे बैक्टिरियो स्टैटिक बैक्टिर्यो स्टैटिक मतलब वह बैक्टिरी को बढ़ने से रोकता है इनिवीट तो ग्रोता बैक्टिरिया इभीट इग्रोहत ओफ बैक्तिरिया और बैक्तिरिय की बाद किया डैट की बैक्तिरिय सूरी नि mesra मारते मानोई, by inhibiting the cell wall synthesis, and that inhibite the growth of bacteria, कैसे मब का? By interfering with their growth and metabolism. कि दाट इंटर फिरिंग विद ग्रोथ एंड मेटाबोलिसम यह इनकी ग्रोथ को है ना रोग देगा इसके एक्जांपल पूछते हैं सर ऐसे कौन से एक्जांपल से डेट विल कीव दे बैक्टेरिया पहले लगा दिया मैंने एक जो है और फ्लेक्सीन ओ एफ एल एफ एल एफ एफ एल एक्स एफ लैक्सीन पीड़ा दूसरा है था अमाइनो ग्लाइकोसाइड इसकी एक्जांपल देखो टेट्रा साइक्लीन राइट और एक्जांपल आती पीड़ा फ्लोराम पिनिक और प्राट स्पिक्ट्रम कि दूसरा आएगा अरित्रोमाइसीन क्या गरती है इनिवीट दो ग्रोथ आप्टेरिया आ गया पलते यह चोटा सा पार्ट है भाई अब बुक में से पुरा पढ़ने मैठ गया है समझ में तो आएगा पर टाइम का मैं इतनी चीज़ समझने से अच्छा यह वीडियो सबसे बड़ा नाम है जो की नैरो स्पिक्ट्रम का है और एक लॉरम पे निकॉल है यह ब्रॉट स्पिक्ट्रम होते हैं जो कि दो तरह के एक जो बैक्ट्रिया को किल करेगा एक जिसकी ग्रोथ को इनिबीट करेगा किल करने वाले के ऑफलैक्जीन अमाइनोग्लाइकोसाइड और जो इनिबीट ग्रोथ आप एक्ट्रीया होगे ट्रस्लेक्टिंग चलोरेंप एनिकॉल जो यहां पर भी आ गया एड़ एड़ित् सब्सक्राइब करेंगे यह था तो छोटा सा पर यह चीजों को दो बार तीन बार देख लो बटा मैंड में ऐसे बढ़े जाएगा अब प्रीवेस यह के पेपर निकालो आप चारफास साल के है और देखो क्या आपके सवाल बनते या नहीं बनते बने तो मुझे रिस्पॉंस कीजिए नहीं बने तो भी मुझे रिस्पॉंस कीजिए सर आपने बताए तो नहीं बने उससे क्या हो था थोड़ा सा मुझे मिलता है कि हां मैंने कुछ बताया बच्चों क करना पड़ेगा आपके लिए दूसरा देखिए इस मैंने ये भी अलग कर दिया किसको को अब मैंने पूरी चेप्टर को छोट छोटे बाट में डिवाइड कर दिया भाई पहला था आप जानते हो बटा सबसे अच्छा अच्छा एंटी सब्टी कि यह है भी आए टी एच आए ओने यह बितिन वाला और यह मालूं कहां डालते हैं साबून में डालते हैं अब बोलते ना कोई कोई बोलता कि मुझे स्किन की अलरजी है ऐसा है वैसा है तो डॉक्टर बोलता हाँ जाके वह मार्गो वाली लेकर आ जाओ उसमें क्या है थोड़ा नीम ह कुछ भी नहीं रहे था बोलने के लिए आयर्वधिक के नाम से सब लोगे की विश्टे क्या है ना बटाई वितिनियोल सोप में बितिनियोल डाल दो तो इतल बेवाय से एंटिसेप्टी के सार और यह साबून में डालते हैं नहीं मालूम कर लो ठीक है एक अच्छी बात है ते सर आपने नहीं बता दिए आप लोग को यह भी मालूम कर बोरीक एसीड का डैलूट सॉलूइचन पो एच्टो डिए किसको को बैटा डाईलूट सॉलूइचन ओफ ए डाइलूट सॉूलूशन ओफ बारीक एसीड को अगर एच्टो डाल दे तो सर यह बी तो एंटी टिक बनता है वेरी गूड एक्जाम में पूछा है यह सब डेटल एंटी सेफटी है नहीं है भाई कैसे बनता है क्लोरोजाइलीनॉल को अलफा तरपीनियॉल में डाल दो डेटल आ गया और एक अच्छा सा एंटी सेफटी हमारे भुक में लिखा हुआ है डेटल डेटल डेट की साथ में डालते क्या हो से कियारते हो किसे FeCl3 की टेस्स से पिनॉल का ग्रुप पता करते हैं ना2CO3 से का बॉक्सलिक असिद का ग्रुप है यह नहीं पता कर सकते हैं तो प्रेसेंट आफ का बॉक्सलिक और के अप्रीट लिच टेरंगाइट आप सोडम का अबने टेस्स आप सेज़ा हो प्रेसेंस कि अगा कि अगा कि अगा कि अ बिटा थर्ड वाला देखिए अगा कि सका थर्ड वाला यह जो है ना मैंटल डी सीजस के लिए यूज किये जाते कभी कभी कुई सीवियर मेंटल डी सीजस है माईल जो पागल जैसे होते देशली पागल नहीं होते तो वह स्ट्रेस जाजा आ जाता तो उस पर ट्रीटमेंट कराते और वह मेडिसीन देते उसका नाम है ट्रांस कि रहें बटा कि सर आप एस ओर लिग दिए एक ही बाद है बटा प्रांस्कुलाइजर है यह क्या है ट्रीट्मेंट ओफ कि ज्यादा स्ट्रेस आ गया तो ट्रांस्कुलाइजर देते हैं डॉक्टर लोग कि तरह का एक ड्रग है बेटा लग कैसा है कि अच्छली यह सब नहीं लेना चाहिए पर आजकल को दुसरा इलाज ही नहीं है तो यहीं देते हैं तो ट्रीट्मेंट आउस्ट्रेस के लिए जो मेडिसीन दी जाती है और यह द्रांस्कुलाइजर का यूज किया जाते हैं या तो सिवेर मेंडल डीसीज ओ या तो माइल्ड हो यूज फॉर सिवेर मेंडल डीसीजेज सब्सक्राइज के लिए यह वाली मेडिसीन यूज की जाती है एक्जाम में सीधा पुछता है अमांग्ड फॉलाइंग स्थांस्कुलाइजर आप कितना भी याद करो बुक में जितना लिखे याद करो लेखो आपको मैं अभी बता रहा हूं मैं जो दे रहा हूं पकड़ के रोको पक्का उसमें सी आते हैं और मैंने और यह बना लिया भई हः एक्जाम में पूछा गया है और एक आगा कि मुमीनल कि मुमनल भी चाहर हो गया हम बैट इक वा सकते हैं और आइक्छल में गवाले कि यूच हाईपर्टेंशन के लिए उसके नहीं के ँग्याता है इसके बाद भीका वाे-न्हास फिनिल जीन करके आता है तो बड़ा यह इतने हमारे ट्रांसकुलाइजर है आप इसको याद कैसे करोगे देख लो बड़ा बार्बिटूरीक एसीड सेकोनल वेलियम लुमिनल इकवानिल फिनिल्जीन कहीं कुछ और बनता है बना लो नहीं तो छे तो यादी रखो बार्बिटूरीक देखो यह तो बहुत ही कॉमन है और यह लुमिनल यह बहुत ही कॉमन है चारों के चारों अब रहां इकवानिल और फिनिल्जीन को कैसे याद रखोगे सर्याइप्रेटेंशन के लिए उसकी जाती है फिनिल्जीन एक नया ड्रग है जो हमारे ट्रांसकुलाइजर में आज अब थोड़े से हाथ पाउद दरत देने लग गए उसकी भी बात करो विटा आप जानते हो अनाल जेसिक क्या होते है और एंटी पाइरेटिक्स क्या होते है कि हावड़ा अनाल जेशिक्स दा मेडिसीन विच्विल रिलीव तो बॉड़ी पेन अब हाथ पाउद दर्दी ऐस्परीन खा लिए क्या हो गया अनाल जेशिक्स बिटा दर मेडिसीन और विच्विल और द्रग और दर मेडिसीन विच्विल उस्टू रिद्यूज तो रिद्यूस बॉड़ी टेंपरेचर को कम कराने के लिए एंटी पैरेटिक देते हैं बुकार आगया डॉक्टर भूलता पैस्ट अवाल खालो राइट तो यह अनाल जेशिक्स को देखोगे अब तो सबसे अच्छा एक्साम्पल आपके पास मिल गया क्या सर एस्पीरीन बेटा आचकल जानते हो एस्पीरीन में थोड़ा सा इसकी भी कॉण्टिटी आ गई है थो भी एस्पीरीन अंग मतलब हाथ पाउध दरत दी बॉड़ी पेन किया तो भी एस्पीरीन अलब इसका काम है तो रिली तो बॉड़ी पेन एसफेल स्टू रिल्यूस्ट बॉड़ी टेम्परेशर अगर आप यहां यूज करोगे तो यह सिर्फ बॉड़ी टेंपरेचरी रिडूस कर सकता है बॉड़ी फिन को रिल्यू नहीं कर सकता और एक अच्छा सा इनाल्जेसिक है जिसका नाम है बटा डाइकलो फिनोन डाइकलो फिनोन अच्छली पी एची लिखते हैं मैं एफ इनो नहीं लिखा है नोवाल जीन आजकर मार्केट में बहुत चल रहा है नोवाल जीन तुमके यह काम करता है करता होगा पर हमको मालूम है पैरेसे टमर्डू तुरीद्वशाइब बॉड़ी पेन ले लो यहाँ तक स्कृंशोट ले लो इनका बटा अब है कई बार खाना खाने चले गए बिर्यानी खाने बढ़े बिर्यानी बहुत अच्छी लगी जितना खाना उसे ज़्यादा खा लिए आप में तुक्त ऑदेकर देख्टार ने चुरु हो गई इननो ला वह क्या लेना है कि अ के लेना है अन्का थे क्या लेने है right currently अब डासईट क्या की यूज करते है हमारहि ईंटि पोलता है भाई सीमी टीडीन लीजिए आग्टासेड एंटासिड मेटीडीन है उमेर प्रोजॉल होता है प्रोजॉल या उमर प्राजॉल प्राजॉल होगा हाँ प्रोजॉल होता है रानिटीडीन होता है प्रोजॉल और एक आएगा आपका हाइड्रॉक्षड ऑफ अल्लीमिनियम आपको बात बतों है यह रानिटीडीन का स्ट्च्चर आप अंसी आटी में देखो विड़ा इटाइज दे स्ट्च्चर आफ फ्यूराउं इसा स्ट्च्चर देखो फिरॉन के जैसे राइट इसके बाद आएगा बेटा आंटी हिस्टा माइन स्ट्मक एक हो गया है तो अंटी हिस्टा माइन ले लो क्योंकि इट इनिबीट देट इस आक्शन ओर दे इस्टा माइन पता तो क्या है इतना लिख लो बेटा इस्टा माइन होता है इनिबीट दैक्शन ओवे इस्टा माह इन भीट दैक्शन ओव मैं इनिबीट दैक्शन ओव कि और उसकी action को रोकने के लिए anti-histamine लेते हैं अब यह anti-histamine क्या है एक आता बटा डाइफिनाइल हाइडराज हाइडरानीन डाइफिनाइल हाइडरानीन एक anti-histamine आएगा और एक आएगा बटा क्लोर फिनिरामीन च्लोर एक लुए पी एच ईनाए और एम एडरानी यह इस है तो मेडिसीन से बढ़ा जो ब्हुएव करते हैं अग्षिन को रोक दें रैट चलो इसके साथ में हमारे बुक में यह भी दिया था बाई एंटी फर्टिलिटी ड्रग्स क्या है राइट एंटी फर्टिलिटी ज़र पेटा यह आथा नॉर्थ री ड्रोन एन ओर एटी एच इन ड्रोनी और और एक ड्रग है पेटा जिसका नाम देखो इससे मिलता चुलता है बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं देखिए यह दूसरा जो आएगा नौर एड्रिनालीन भाई यह नौर एड्रिनालीन जो ड्रग है एंटी फर्टिलिटी का नहीं है इडिसे नियूरो ट्रांस्मिटर इडिसे नियूरो इडिसे नियूरो ट्रांस्मिटर नौर एड्रिनालीन इडिसे नियूरो ट्रांस्मिटर नौर्ट तरी ड्रोन इस एंटी फर्टिलिटी ड्रग यह दो है आज एंटी इस्टा मैं राइट ले लो यहां तक कि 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 एक था बड़ा एंटाइसिट्स के बारे में आप आप देख लिए एक था आपने एंटी इस्टा माइन के बारे में देखे और यह देने के पीशे रीजन गया था बच्चे लोग ना हो कि नौर्थ नौर्थ इत्न ड्रोन एंटी फर्टिलिटी ड्रग है सर लेकिन नौर एड्रेनालीन इसके लिए कंपेरिजन में यह दिया है लिए रहां स्टार्ट इमें देखो बेटा आपको यह दिया गया है क्या दिया है कि nca2 में दिया है ड्रग टार्गिट इंटरेक्शन दिधा है अब कि ड्रग पढ़़नालो पढ़के समझ लो पढ़के समझने के बात भी क्या अपने examiner के पास इसमें से कुछ पूछने लाइक है कुछ भी नहीं बढ़ा पूछेगा तो यह पूछेगा सर एंटागोनिस्ट कौन है मैं तो नहीं हूं आप भी नहीं है तो कौन है और हैं भी तो वह करेगा क्या पर एंटागोनिस्ट तो चीज़े रोकेगा यह मैसेजस को रोकेगा राइट को रोकेगा राइट कौन रोकेगा एंटागोनिस्ट पूछेगा तो यह पूछे नाbernे की जञा जोत कि मैसेज ट्रांसफर को इंक्रीज करता है इसका उल्टा कि एगोनिस्ट को ने तो इंक्रीजेस और इंक्रीज कि मैसेज कि ट्रांसफर खदम कि इसमें ज्यादा पूछने के लिए कुछ भी नहीं है हां यह बोलेगा विच्छ फाइट फॉर बांडिन डू अक्टिवेट लिए जाता है राइट लिए यहां तक का प्लीज टेक ए स्क्रीश और टु एयर अब हमने यह जो आंटी माइक्रोबील पर लिए थे ना अटी सेटी टेनल प्रॉसेस में करने पर्संट हो तो वह बन जाएगा क्या बन जाएगा एंटी सेटिक लिखते सर अच्छी बात है कि लेकिन यही फिन आल कि आपका पॉइंट टू पर्संट चे थोड़ा बढ़ जाए थोड़ा मतलब कितना बन पर्संट बढ़ जाए क्या बन गया यह याद रहेगा और एक याद आ जाता है सबको याद आ जाता है कि बश्वन में जब हम गिर जाते थे हाथ पाओं को कुछ घर हो जाती तो डॉक्टर वह ब्राउं-ब्राउं सा सोलुशन लगाता था वह क्या है टिंचर आफ आयोडीन तो जैसे आप एंटी अधिवडीन है ये भए टिंचर आवप आयोडीन है में डाल दीजिए मिला लो आपको टिंग्जर आप आइडिन देदेगा इस बेवाज एवाड ऐंटी सेप्टिक बन गया चलो अच्छी बात है सब क्लोरीन भी डिसंफेक्टेंट होता है और एसो टू लोग कॉंसेंट्रेशन भी डिसंफेक्टेंट होता है तो यहां लिख द क्लोरीन आसपास पॉइंट टू से पॉइंट फॉर पीपीम में आ जाए पॉइंट टू से लेके पॉइंट फॉर पार्ट्स पर मिलियन में आ जाए तो भी यह हमारा डिसंफेक्टेंट जैसे बेव करता है तो यह पार्ट मैंने क्यों लिखा कि दिया बटा एक्चुली य पार्ट है यह वाला यह वाला अन क्या ये जो पार्ट है एक्चुली मुझे बताना था पर मैं वहन नहीं बता थिए यहां लग ले आया हो क्योंकि देखो चीज थो एक ही है पर परसंटेज अलग होने से यह एक pakित बिइसंफेक्टेंट ती के जो आपका यह आप जानते हो ला आपका फ्लोर यह डाल गो क्या पानी में साफ कर दो आपका फ्लोर चमक में लग जाता है वो क्या हो गया इसमें तो इसको हम ऐसा कर लेंगे यह दोनों की हेडिंग मिलाके एंटी माइकरोबीयल्स खथा क्या हो गया सर यह एंटी माइकरो मेल्स बन गया है ले लो इसका स्क्रींशॉट विटा अब केमिकल्स इन्द फूड सबसे पहले अब यह जो केमिकल्स इन्द फूड है यह जो हमारी इंस्याइटी में उतनी दे रहा हूं में पहला वाला है इस पार्टेम पीए यह मी लगागा हूं इस पार्टेम सर दूसरा वाला क्या है बेटा साकरीन थर्ड वाला क्या है अली टेम अली टेम फूर्थ वाला क्या है सुक्रालोज राइट चलो यह चारों में एक्जाम में आप तक पूछा गया है चारों में ऐसा कौन सा यह जो हम यूज कर रहे ना इस फॉर स्वीटनेस मिठास बढ़ाने के लिए तो इन चारों में ऐसा कौन सा यह जो अंस्टेबल आटे कुकिंग टेंपरेश्य तो बढ़ा अस्पार्टेम चलो क्या सर यह चारों की आप स्वीटनेस नैच्रल सुगर से कंपेर कर आओगे जरूर सर अस्पार्टेम सर इट इस हंड्रेट ताइम्स इट इस हंड्रेट ताइम्स स्वीटर देन नैच्रल शुगर राइट साखरीं की बात को बड़ा साखरीं यह डाइपेटिस मेशन के लिए बनाया गया है जो डाइपेटिस मेशन मिठा मिटी चीज़े नहीं घा सकते ना उनके लिए और अगर इसकी स्वीटनेस कंपेर करें ना नैच्रल से ताइम्स साथे पास्टो डाइं 550 टाइम्स कि स्वीटर देन नैच्रल शुगर अ कि विड़ा एक आरह हंड्रेड एक आरह फाइफिफ्टी अली टेम को देखो सबका बाब है क्यों मालूं 2000 टाइम्स स्वीटर देन नैच्रल शुगर है कितना 2000 टाइम्स स्वीटर देन नैच्रल शुगर अब सुक्रा लोस की बात करो समवाट सुक्रोस के जैसे हैं तो इसमें कोई कैलरीज भी नहीं है और इसकी स्वीटनेस कंपेर करो तो छे अगर आप यह चारों को और में लगाना चाहें इंग्रिसिंग और तो पहले को ना आएगा एस्पार्टेम आएगा उसके बाद में को ना आएगा सुक्रालोस आएगा उसके सब्सक्राइब करना की लिए आप लगा दो अलीटम कि एस एलाए बिचके तो भी ऐस्से भाई एक आरा सेक्रीन और एक आरा सुक्रालोस सैक्रीन को एक लगा दो लगादिये और सुक्रालोस को यू लगा दो यह यह order याद रखो increasing order of the sweetness आली टेम सबसे ज़्यादा मिठा और सबसे कम मिठा सबसे important क्यों है आज तक पांच साल की एक्जाम में देखते हो तो तीन बार एक्जाम में पूछा गया है क्योंकि यह unstable at the cooking अब कुछ food preservatives की भी बात कर लेंगे साती में food in the chemicals बोले हो तो food preservatives भी देखना पड़ता है हाँ एक्जाम में पूछता है बेटा among the following which are the food preservatives तो यह सबसे आसान तरीके food preservatives बताने के पहले यह लिख दो बेटा हो वेरी गुड अब देखिए यह food chemicals in the food मतलब sweetness की लिए कर दिये अब chemicals in the food मतलब food preservatives भाई आचार बना लिए तो दो-दो साल आचार खराब नहीं होता क्यों preservatives डाले हम घर में आलू की चीप सुबह बना लेते शाम को बास आ जाती है मार्केट में आलू की चीप्स तीन दीन साल बिखते हैं क्यों क्योंकि food preservatives है तो देखो सार चेमिकल्स इंद फूड हम बात कर रहें किसकी सर फूड प्रिजर्वेटिव की बात कर रहें इसलिए यह सारी चीज़े प्रिजर्वेटिव रहती करके लिए यह सब खाना नहीं चाहिए इस नॉट फॉर है राइट सर चलो अच्छी बात है सर क्या है पहला वाला सोडियम बेंजोएट है क्या है विटा सोडियम बेंजोएट है उसके बाद क्या है सॉल्ट ऑफ सॉर्बीक आसीड है शॉल्ट ऑफ सॉर्बीक आसीड पीटा उसके बाद आता प्रोपाइन अधीड आता है विटा नमग भी तो फुट प्रेश्वेटिव से खाने वाला नमग और यह जो ऑइल्स होते हैं यह भी फूट प्रेश्वेटिव सब्सक्राइब तो दिस आर देख्यमिकल सिन दे पूछता है इननी डिट्रेजन कौन सा और केटनी डिट्रेजन कौन सा है वैसी बूख से डारेक्ली याद कर सकते बेटा फिर भी देख लो सोप्स अब इसमें इननीक डिट्रेजन पूछेगा क्या है इननीक डिट्रेजन क्या है यहां पर रहे ना लॉरील अलकॉल रहता है लॉरील मतलब 10 11 12 कारबन का अलकॉल लॉरील अलकॉल होता है सी एच त्री दस यह आगे दस एग्यारा और यह बारा यह आपका लॉरील अलकॉल है बारा कारबन का आपने इसके एसेडिफिकिशन करा लिए भाई एच प्लस है नहीं तो देना ही है नहीं देगा तो यह पूरा जो आपका आलकेश ग्रूप है सी एच त्री सी एच टू तेकन टेंट ताइम्स च्टू यह पार्ट को आपका एच प्लस हैं एच जोपोर मैनस का एच जोपोर मैनस मतलब ओक्सिजन विद एसो 3 मतलब है जुड़ गया तो क्या मन गया लॉरील हाइड्रोजन सल्पेड इस देनानिक डिटरजन क्या नाम है सर लॉरील हाइच का मतल करवाते हो ना सौड बना लेगा अगर इसको आप बेस से रियाट करवाते हो एक पास मीडियम में तो एसिड एन बेस की रियाक्शन करवा लो ओ एसो त्री एच जो है एच निकल के एने प्लस अटैक कर लेगा क्या बन गया बिटा यास इडिज इस वाल्ट आफ सोडियम नेगेटिव और एक पॉसेटिव क्या है तो आपका यह लॉरील अटूजन सर्फिट का यह जो पार्ट दिख रहा ना डाट वन कोड़ है से लिख लो बड़ा और एक आता है केटैनिक डिटरिशन भी और एक आता नान आयनिक डिटरिशन भी दो दो है पहले केटैनिक समझ अब आएगा केटैनिक का डिटरिशन्ट इसका नाम पूसता है तो नाम है उसका सीटिल ट्राइमिधाइल अमोनियम ब्रोमाइड है इसका नाम क्या है सीटी वाइल सीटिल ट्राइमिधाइल ट्राइमिष्य सीटिल ट्राइमिधाइल अमोनियम आमणियम ब्रोमाइड शियू ट्राइमिधाइल अमोनियम ब्रोमाइड लिए पॉल्ण हाइड्रोकर्बन चेंड अुछा पॉजी चार्जार यह जुड़ा है एंसे बटा और एंके साथ तीन तीन मीथ है रूप जुड़ गए कोड़र नरी वित उसव्ड गासर यह कौडर नरी आमोनियम वित एंसी टेट तो आप यहां पर लगा सकते हो गलत नहीं है इतना पार्ट आपका इतना लिख लो और एक लिख लेंगे लास वाला नौन आयनिक डिटरेजंट भी होता है कि अगर कि अगर कि सरी जो नौन आयनिक डिटरेजंट होते हैं यह एक्चुली यूज क्यों किये जाते हैं आप जानते हो पिटा पॉलूशन प्रिवेंट किया जाता है कैसे अब जो ब्राइंचिंग होते हैं ला हैड्रोकर्बन चेन की इट कान भी कंट्रोल एंड केप्ट टू भी मिनिमम वह जितने ब्राइंच रड़ावन हैं उसको कैसे अंब्राइंच करा देते हैं और एंब् पॉलूशन है वेरी गुड सर बहुत अच्छा काम कर दिये हैं अब बनाएंगे कैसे एक एक्जाम्पल लेंके बीटा स्टीरिक एसीड मतलब सिक्स्टीन सेवन्टीन एट एटीन कार्बन की एसीड है कि 16 17 और यह 18 कार्बन की एसीड सीदा सीवेच लग गया इसका नाम क्या नाम है इसका नाम है स्टीरिक एसीड को हम किसी आलकॉल से डालेंगे जैसे की पॉलिहट्राओक्सी अलकॉल बोलो या आप पॉली इतिलीन ग्लाइक ऑल बोलो पॉली मतलब बटा पॉलीमरिक फॉर् देंगे हम यह सीच टू है यह सीच टू है और यह और यह है और यह है ग्लिसर ओली हो गया ना कि ट्राइड रियाक्शन करा लो वाटर निकल गया वाटर निकलेगा ओएच यहां से दिख रहा है आपको यह जो है ना मैं ऐसे लिखाओ यह ले लो बेटा यह एन ले लो और यह इसको जुड़िया ओएच अब इसका नाम देखो सीच टू सीच टू एंड टिकन एंड टाइम है तो क्या लिको के नाम पॉली इतलीन अब बटा पॉली इतलीन ग्लाइकॉल यहां से ओएच यहां से एच वाटर गया अब अच्छे से समझ में आएगा यहां से ओएच यहां से एच वाटर गया तो सीच त्री सीच टू को ले लो सिस्टीन टाइमस सी ओ ओ नेगेटिव अगया नेगेटिव वाटर गया यह पूरी चेन उसको जुड़ गई कुनसी बटा सीच टू सीच टू ओ एच बला यहां से भी एच गया तो सी एच टू ओ टेकन एंड टाइमस पूरा जुड गया और बहार निकला बिटा सीच टू च्यच टू सीच टू एच उसको लगकें एच टू टैन सीच टू ऑड अंड गया यह पर कि प्रेंची वा ली थी उसको अनड्वेंच करा लिये और एच फ़u यह जो बनाए आपने right it is a compound obtained from steric acid and polyethylene glycol से जो compound बनता है that will be called as a non-ionic detergent which is used to yes control the pollution or the pollution can be controlled and it is a more easily देख लो इसको भी अचाइब दिये आगा यह और यह पुटा यह जो जितने important topic वारे ंसयाइडी में दिये थे मैंने एक छुटा छुटा पॉइंट बना के उसको बना लिया है आप इसको दो बार तीन बार अगर देख लेते हो और सीधा कोश्चन सौल करना शुरू करो के बार देखना शुरू करो अपने आप बनते जाएंगे यहां कुछ भी नहीं छुटेगा आपका डेफिनेटली जो बच्चा पढ़ा होगा अगर वह वीडियो देखेगा और ज करोगे कि सर आपने 20-25 मिनिट का जो भी वीडियो बनाये एवरीडे लाइफ का हेल्फुल रहेगा था और रहेगा बेटा सबको हेल्फुल रहेगा राइट ऑल देवेस बेटा थैंक्यू बेरी मैच देख लो इसका स्क्रीन शॉट ले लो